आज अपन लोग देखने वाले हैं कि how to setup clinic, clinic को हम कैसे सेटअप करें, या जब भी हम क्लिनिक के बारे में सोचते हैं, क्लिनिक सेटअप करने के बारे में सोचते हैं या क्लिनिक स्टार्ट करने के बारे में सोचते हैं, तो हमें क्या-क्या रिक्वायरमेंट होता है। क्योंकि लगातार बहुत सारे बच्चों के मैसेजेस, व्हाट्सएप मैसेजेस, आपके कमेंट में लगातार बहुत दिनों से कई बार मैसेज आया कि हमें क्लिनिक स्टार्ट करना है, तो क्लिनिक स्टार्ट करने के लिए हमें क्या-क्या रिक्वायरमेंट होती है, तो एक बेसिक लिस्ट आप मुझे बता दीजिए। तो वो उसी का आंसर देने के लिए वीडियो मैंने बनाया हुआ है। जो भी स्टूडेंट अभी क्लिनिक के बारे में सोच रहा है तो इस वीडियो में आपको पूरा कंप्लीट डिटेल मिल जाएगा कि भाई आपको एक क्लिनिक स्टार्ट करने के लिए, क्लिनिक स्टार्ट करने से पहले आपके पास एक प्रॉपर लिस्ट होगी, एक आपके पास क्राइटेरिया होगा दिमाग में कि भाई ये ये मुझे चाहिए। ठीक, हो सकता है कि इसमें थोड़ा बहुत आपका प्लस हो जाए, लेकिन जो बेसिक है जी जो मैं बताऊंगा इतना ही आप लेके स्टार्ट करेंगे तो आपका क्लिनिक बिल्कुल सेटअप हो जाएगा। ठीक, और चाहे आप कोई भी पैथी के हों, चाहे आप एलोपैथी के हों, चाहे homeopathy के हों, चाहे आयुर्वेद के हों, चाहे यूनानी के हों, कोई भी छोटा क्लिनिक सेटअप करना चाहते हैं या आप न्यूट्रिशन से संबंधित भी बात करते हैं, डाइटिशियन होते हैं, न्यूट्रिशनिस्ट होते हैं, वो भी इसको सेटअप को फॉलो कर सकते हैं। ठीक, तो इसमें सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज़ आती है सेटअप स्टार्ट करने से पहले, सबसे पहला जो होता है आपको स्पेस देखना है। जहां भी आप क्लिनिक स्टार्ट करने वाले हैं सबसे पहले आपको एक सेटअप देखना, मतलब आपको स्पेस देखना पड़ेगा, और वो स्पेस ऐसा होना चाहिए कि जहां पर आप क्लिनिक स्टार्ट करें तो वो प्रॉपरली रन हो सके एंड स्पेसियस हो एंड वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ऐसे एरिए में हो जहां पर बहुत अधिक चहल पहल हो। ठीक है, तो आपको सबसे पहले एक स्पेस सर्च करना है जहां पर बहुत अधिक चहल पहल हो, मतलब लगातार वहाँ मूवमेंट होता हो, तभी तो वो आपकी क्लिनिक को देखेंगे और फिर पेशेंट आपकी ओर मूव होगा। तो पहले आपको स्पेस देखना है, ठीक, और वो स्पेस ऐसे एरिया में देखें जहाँ पर बहुत अधिक मूवमेंट होता है, वो आपको ढूंढना होता है, वो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है। ठीक है, फिर भी यदि आपके दिमाग में कोई स्पेस है तो वो आप देख लीजिए। सबसे पहले आपको स्पेस देखना होता है। ठीक, दूसरी बात करते हैं, आपको जब आप क्लिनिक सेटअप करते हैं तो वहाँ पर आपको चाहिए होता है फर्नीचर। ठीक, तो फर्नीचर को अपन जो है चार चार से पांच क्राइटेरिया में डिवाइड करते हैं। फर्नीचर की हम बात करते हैं तो सबसे पहले फर्नीचर की बात करेंगे तो आपको एक डॉक्टर का टेबल चाहिए, डॉक्टर टेबल चाहिए प्रॉपरली, उसमें एक डॉक्टर टेबल आपको लेना पड़ेगा। फिर एक डॉक्टर का चेयर चाहिए होता है, वो आपको लेना पड़ेगा। ठीक, इसके अलावा बात करेंगे जो पेशेंट आपके पास आएंगे तो उसके लिए पेशेंट की चेयर आपको लेनी होगी। ठीक, एक डॉक्टर टेबल ले लीजिए, डॉक्टर की चेयर हो गई, और उसके जस्ट सामने आपको पेशेंट का जो है पेशेंट का जो पेशेंट के लिए जो चेयर होती है, पेशेंट चेयर है, पेशेंट का जो आपको स्टूल लेना है वैसा आप ले लीजिए अकॉर्डिंग टू आप जो डिमांड है आपकी, ठीक है। इसके अलावा यदि आपने वेट वेटिंग के लिए रूम बनाया है, वेटिंग रूम बनाया है, ठीक है, अंदर आपका कैबिन है और कैबिन के बाहर आपने रूम बनाया है, तो आप पेशेंट के लिए क्या चाहिए, वेटिंग रूम में चेयर चाहिए या जो आप रखना चाहते हैं वो आप रख सकते हैं, ठीक। एंड आपके कैबिन में एक और चीज़ चाहिए, पेशेंट का एग्जामिनेशन टेबल, ठीक। तो इतने इंपॉर्टेंट फर्नीचर आपको चाहिए होंगे। डॉक्टर का टेबल चाहिए पहला, डॉक्टर की चेयर चाहिए, फिर पेशेंट को क्या टेबल, पेशेंट का स्टूल या आप चेयर ले लीजिए। यदि आपने वेटिंग रूम बनाया है तो वेटिंग रूम में उनके लिए बैठने के लिए चेयर ले लीजिए और अपने कैबिन के अंदर एग्जामिनेशन टेबल भी आपको चाहिए होता है। तो ये आपको इतनी बेसिक डिमांड आपकी होती है, ठीक। इसके बाद बात करते हैं जहाँ पर आपने स्पेस लिया है वहाँ पर प्रॉपर लाइटिंग आप कराएँ, प्रॉपर लाइटिंग आप रख लीजिए। एंड अगली बात, वहाँ पर आप यदि बात करें फ़ैन जो होता है या एसी जो आप अपने अकॉर्डिंग टू डिमांड लगा सकते हैं वो आप पर डिपेंड करता है, ठीक है। तो प्रॉपर लाइटिंग और प्रॉपर जो है कूलिंग के लिए फ़ैन या एसी का यूज़ कर सकते हैं, वो आपकी डिमांड पे है, ठीक। आगे बात करते हैं, यदि आपने जो वेटिंग रूम बनाया हुआ है तो उस वेटिंग रूम में आप वेटिंग रूम में प्रॉपरली सोफ़ा लगवा दीजिए या जो चेयर है वो आप लगवा लीजिए। नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, यदि है तो आप लगवा लीजिए। और वहाँ पर आपको एक आइडियली क्या क्या रखना चाहिए, यदि आप वेटिंग रूम में आप पेशेंट बैठा है तो वहाँ पर आपको डेली का एक पेपर आपको ज़रूर रखना चाहिए। डेली रूटीन का जो पेपर आता है, कोई पेपर आप ले लीजिए, वो पेपर वहाँ रखिए। एक मैगजीन जो होती है, मंथली मैगजीन या जो डेली मैगजीन जो आती हो, वो आपको एक वहाँ पर रखनी चाहिए, ठीक है। <clears throat> इसके अलावा पानी, ड्रिंकिंग वाटर, पानी की व्यवस्था, पानी पीने की व्यवस्था आपको रखनी पड़ेगी। यदि वेटिंग रूम है तो आपको ड्रिंकिंग वाटर की, और वेटिंग रूम नहीं भी है तब भी आपको एक पानी की व्यवस्था रखनी चाहिए। एंड लास्ट है, यदि आपने कोई रिसेप्शनिस्ट रखी हुई है तो रिसेप्शनिस्ट के लिए टेबल और उसके लिए एक चेयर आपको रखनी होगी, ठीक है, या उसके छोटा सा काउंटर आपको बनाना पड़ेगा, ठीक है। तो आपको डेली का पेपर रखना है, डेली की मार्जिन मैगजीन रखनी है, ठीक है, ड्रिंकिंग वाटर आपको रखना है और रिसेप्शनिस्ट के लिए टेबल एंड चेयर आपको रखनी पड़ेगी। ये आपको वेटिंग रूम में रखना है, या वेटिंग रूम नहीं है तब भी पानी तो रखनी ही पड़ेगी आपको वहाँ पर, ठीक। आगे बात करते हैं, आप क्या करेंगे, जब टेबल लेते हैं, डॉक्टर टेबल लेते हैं, उसके ऊपर एक ग्लास आपको चाहिए होता है। क्या चाहिए होता है, एक प्रॉपरली एक कांच या ग्लास प्रॉपरली उसके ऊपर होगा, ठीक। और उसके ऊपर का आप एक कांच लगवा सकते हैं या लेना ही चाहिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है आपके डॉक्टर टेबल के लिए, वो आप ले लीजिए, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं, उसके ऊपर वहाँ पर आपको एक पेपर वेट, पेपर को दबाने के लिए पेपर वेट्स आते हैं, वो आपको एक लेना होगा अपने टेबल के लिए, ठीक। अगली बात करते हैं, टेबल कैलेंडर आप ले लीजिए। टेबल कैलेंडर एक रखना चाहिए आपको, टेबल कैलेंडर आप ले सकते हैं, या फिर वॉल में लगाने वाला कैलेंडर भी आप परचेस कर सकते हैं, वो आपको रखना होगा, ठीक। आगे बात करेंगे, आप, आप कोई भी पैथी के हैं, आप कोई भी पैथी के हैं तो आपको अपनी पैथी के अकॉर्डिंग आपको बुक्स रखनी चाहिए, ठीक है। जो भी आप पैथी के हैं उस अकॉर्डिंग आपको इम्पोर्टेंट बुक्स रखनी चाहिए। सबसे पहले तो आपको बात करें जो इम्पोर्टेंट बुक्स होती हैं, जो क्लिनिकली बुक्स होती हैं, जिस पे भी आप प्रैक्टिस कर रहे हैं उनकी जो एक बुक्स हैं वो आपके टेबल में होनी चाहिए, ठीक है। तो कम से कम आपके पास जो भी आप जिस चीज़ का प्रैक्टिस करते हैं उससे रिलेटेड आपको वहाँ पर बुक होना चाहिए, ठीक, वो रख लीजिए आप। नेक्स्ट बात करेंगे, आपको अपना स्टैम्प बनवाना है, सील जिसे हम बोलते हैं, स्टैम्प, रबर स्टैम्प बनवाना पड़ेगा। जब भी आप रबर स्टैम्प, स्टैम्प बनवाते हैं, या रबर स्टैम्प क्यों बनवाना है, क्योंकि हो सकता है कि कोई आपको सर्टिफिकेट इशू करना हो तो उसमें स्टैम्प लगता है, कोई इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट में आपको साइन सील करना हो तो वहाँ पर आपको लगता है, तो आपको एक रबर स्टैम्प बनवाना चाहिए जब भी आप क्लिनिक स्टार्ट करते हैं। तो रबर स्टैम्प में क्या होता है, उसमें आपका नाम होना चाहिए, आपकी डिग्री होनी चाहिए, आपका रजिस्ट्रेशन नंबर होना चाहिए और एड्रेस होना चाहिए, ठीक है। आपका नाम, डिग्री, रजिस्ट्रेशन नंबर, एड्रेस, और एड्रेस में आपको मोबाइल नंबर भी ऐड करना है। एड्रेस में आपको मोबाइल नंबर भी आपको ऐड करना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, ठीक। तो नाम, डिग्री, रजिस्ट्रेशन नंबर, एड्रेस और उसमें मोबाइल नंबर आपका आ जाएगा। ये आपको रबर स्टैम्प बनवाना है इस क्राइटेरिया को फॉलो करके, ठीक है। आगे बात करते हैं, आपको प्रिस्क्रिप्शन पैड बनवाना पड़ेगा। अब जो प्रिस्क्रिप्शन पैड है, यदि आप वो बनवाते हैं तो प्रिस्क्रिप्शन पैड जो है वो दो तीन साइज़ के होते हैं, स्मॉल साइज़ का भी होता है और लार्ज साइज़ का भी होता है, ठीक है। तो जिस साइज़ का आपको लेना है वो आप प्रिस्क्रिप्शन पैड बनवा लीजिए। प्रिस्क्रिप्शन पैड में प्रॉपरली आपका नाम, आपका डिग्री, आपका registration number, address with mobile, जो आपने रबर स्टैम्प में लिया था बिल्कुल वो आपके इसमें होना चाहिए। वहाँ पर आपका नाम, डिग्री प्रॉपर होनी चाहिए, रजिस्ट्रेशन नंबर होना चाहिए, आपका एड्रेस विथ मोबाइल नंबर आपका होना चाहिए। ये इंपॉर्टेंटली आपको वहाँ होना चाहिए। और यदि आपने क्लिनिक का कोई नाम रखा हुआ है तो वो क्लिनिक का नाम भी आपका वहाँ होना चाहिए, और नहीं रखा है तो आपका नाम तो वहाँ है ही, ठीक। इसके अलावा बात करें विजिटिंग कार्ड, अगला है विजिटिंग कार्ड। विजिटिंग कार्ड ही बनवाना बहुत ज़रूरी होता है। विजिटिंग कार्ड में बिल्कुल वही फॉर्मूला है, आपका नाम, degree, registration number, address with mobile number ये होना चाहिए। यदि कोई क्लिनिक का नाम है तो वो भी आप उसमें इंक्लूड कर सकते हैं, प्रॉपर डिज़ाइन करवा के रखिए। विजिटिंग कार्ड भी आपको रखना चाहिए क्योंकि वो कई बार पेशेंट माँगता है तो वो देने की आवश्यकता आपको पड़ती है, तो होना ही चाहिए विजिटिंग कार्ड।
आगे बात करते हैं, अब आप क्लिनिक में क्या करें, डिग्री एंड रजिस्ट्रेशन के प्रॉपर सर्टिफिकेट जो हैं उनको लेमिनेट करवा लीजिए, ठीक है। जो भी आपकी डिग्री है, जो भी आपका रजिस्ट्रेशन नंबर है, उसको प्रॉपर उसकी जो भी आपको मिली हुई है उसका कलर प्रिंट निकलवा कर उसको प्रॉपर लेमिनेट करवा लीजिए, ताकि उसको क्लिनिक में लगाना हो। तो प्रॉपर लेमिनेट कराकर उसको क्लिनिक में लगाने के लिए आप यूज़ करिए, बहुत ज़रूरी है, बहुत ही इंपॉर्टेंट रखता है ये, ठीक है। डिग्री, रजिस्ट्रेशन और दी क्लिनिक का भी जो आपने रजिस्ट्रेशन कराया उसकी भी आपको वहाँ पर एक लेमिनेट करा के उसकी फ़ोटो लगानी चाहिए, ठीक है, ताकि कोई इंस्पेक्टर आ जाए, कोई इंस्पेक्शन करने आए तो वो आपकी प्रॉपर डिग्री को देख सके। आगे बात करते हैं कैलेंडर की बात करेंगे। आपके क्लिनिक में कैलेंडर होना चाहिए, बहुत ज़रूरी होता है, ठीक है। इसके अलावा आपकी जो क्या क्लिनिक है वहाँ पर प्रॉपरली एक आपको घड़ी होनी चाहिए वॉल वाली, ठीक है। आपके वॉल की एक घड़ी होनी चाहिए प्रॉपर टाइमिंग को देखने के लिए, पेशेंट के लिए। तो आपका जो वेटिंग रूम है वहाँ पर भी रखें एक वॉच, और एक वॉच का रखें आपके कैबिन में भी रखें, दो वॉच आपके होना चाहिए। क्या वेटिंग रूम नहीं है तो आप अपने कैबिन में ही रखें, ठीक है। आज आगे बात करेंगे, यदि आपकी क्लिनिक में कुछ एजुकेशनल पोस्टर लगे होने चाहिए जो मेडिकल साइंस के या जो सिंपल लोगों को एजुकेट करने के लिए, जहां पर भी उस लैंग्वेज के अकॉर्डिंग होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आपको इंग्लिश लैंग्वेज में रखना है, जो इजी लैंग्वेज होती है जहां पर आप हैं उस अकॉर्डिंग वो ईजी लैंग्वेज को समझने वाले आपको रखना चाहिए, ठीक है। तो जिस अकॉर्डिंग जहां पर आप प्रैक्टिस कर रहे हैं उस अकॉर्डिंग वहां की लैंग्वेज के अनुसार आपको प्रॉपरली एजुकेशनल पोस्टर अपनी क्लिनिक में लगाना चाहिए, जो बहुत ही इफेक्टिव होता है और क्लिनिक को इम्पोर्टेंस देता है। आगे बात करेंगे, यहाँ तक जो है आपके जो एक क्लिनिक को फर्, फर्नीचर के साथ साथ जो आपकी डिमांड होती है वो आपकी यहाँ पर हो गई, ठीक है। इसके अलावा इसमें एक चीज़ और मैं बता दूं, जैसे आप क्लिनिक बनाते हैं, जब क्लिनिक सेटअप करते हैं तो वहाँ पार्टीशन की भी आवश्यकता होती है, ठीक है। तो पार्टीशन तो वो आप अकॉर्डिंग टू कंडीशन जो स्पेस है उसके अकॉर्डिंग आपको सेट करना चाहिए, ठीक है। तो वो आपको अपने अकॉर्डिंग करना, कारपेंटर को बुलाकर आपको उसके अकॉर्डिंग सेट करना पड़ेगा। लेकिन ये जो बेसिक चीज़ मैंने बताई, ये आपको जब भी क्लिनिक स्टार्ट करेंगे तो ये इतना आपको फर्नीचर के फॉर्म में इतना चाहिए, ठीक है, ये आपको लेना पड़ेगा। अब हम बात करते हैं क्लिनिक के इंस्ट्रूमेंट्स, क्लिनिक में हमको कौन-कौन से इंस्ट्रूमेंट्स रखने चाहिए, ठीक है। यदि हम बात करते हैं, यदि हम एक homeopathic doctor हैं और homeopathic प्रैक्टिस स्टार्ट कर रहे हैं, तो हमें कौन-कौन से इंस्ट्रूमेंट की बेसिक रिक्वायरमेंट हमें होती है जो हमें चाहिए ही चाहिए होते हैं। ये बिल्कुल आपकी इसमें से आप शॉर्ट नहीं, इसमें से और आप कट नहीं कर सकते, इतने तो चाहिए ही चाहिए, ठीक है। इसमें प्लस कर सकते हैं लेकिन इससे आप घटा नहीं सकते हैं। सबसे पहले आपको स्टेथोस्कोप लेना है, अच्छी क्वालिटी का स्टेथोस्कोप ले लीजिए, एक स्टेथोस्कोप चाहिए होगा आपको। दूसरा आपको चाहिए बीपी इंस्ट्रूमेंट चाहिए होगा, मरकरी वाला बीपी इंस्ट्रूमेंट चाहिए, मरकरी वाला, जो आपको बहुत ही अच्छा, मतलब मरकरी वाला ही बेस्ट होता है क्योंकि उससे प्रॉपरली आप बीपी को मेज़र कर सकते हैं। अगली बात करेंगे, थर्मामीटर आपके पास होना चाहिए टेम्परेचर को रीड करने के लिए। छोटे बच्चे आ गए, उनका टेम्परेचर को रीड करने के लिए आपके पास थर्मामीटर होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे वेइंग मशीन। वेट करने के लिए वेइंग मशीन आपको लेना है। अच्छी खासी जो वेइंग मशीन है वो आप ले सकते हैं, बहुत सारी डिफरेंट कंपनीज की आती हैं, कोई भी आप वेइंग मशीन यूज़ कर सकते हैं। आगे बात करेंगे हाइट स्केल आपको लेना चाहिए, हाइट स्केल आपके पास होना चाहिए। कई बार छोटे बच्चे आ रहे हैं, यदि आप उसकी ग्रोथ या उसके डेवलपमेंट का ट्रीटमेंट कर रहे हैं तो आपको हाइट और वेट बहुत अधिक आवश्यक होता है मेजर करने के लिए, तो आपका हाइट स्केल भी होना चाहिए, ठीक, क्लिनिक में होना चाहिए। नेक्स्ट बात करेंगे टॉर्च, ठीक है, प्रॉपरली इन्वेस्टिगेट करने के लिए, एग्जामिन करने के लिए टॉर्च की आवश्यकता होती है, तो आप एक टॉर्च आप ले लीजिए, टॉर्च आपके पास होना चाहिए। फिर एक हैमर होना चाहिए, ठीक है, ये भी एग्जामिन करने के लिए रिक्वायर होता है, हैमर आपके पास होना चाहिए। अगली बात करेंगे, यदि आप होम्योपैथ प्रैक्टिशनर हैं तो आप देखते होंगे कि आपको स्टिकर की रिक्वायरमेंट होती है, स्टिकर के ऊपर टेप चिपकाया जाता है, ठीक है। तो सेलो टेप और सेलो टेप के लिए क्या होती है, मशीन होती है। सेलो टेप और सेलो टेप के लिए मशीन आती है, वो आपको लेनी पड़ेगी, ठीक है। तो सेलो टेप भी ले लीजिए और सेलो टेप की मशीन ले लीजिए। साथ में आप स्टिकर ले लीजिए जो आपको अपनी बॉटल्स के ऊपर स्टिक करना होता है, जो अपनी बॉटल के ऊपर लगाना होता है, तो आप स्टिकर ले लीजिए क्योंकि वो भी आवश्यक होता है। बिना स्टिकर के आप लोग कोई भी homeopathic medicine प्रिस्क्राइब नहीं कर सकते क्योंकि उसमें प्रॉपर डोज लिखना पड़ेगा, फिर होम्योपैथिक नाम भी, दवा का नाम भी लिखना पड़ता है, और वो आ, उसके नाम को प्रोटेक्ट करने के लिए आपको सेलो टेप ऊपर से चिपकाना पड़ता है, तो आप वो ले लीजिए। आगे बात करेंगे, आपके पास लैपटॉप होना चाहिए। अभी के टाइम की हम बात करेंगे, अभी की जनरेशन की हम बात करेंगे, बिना लैपटॉप या कंप्यूटर का आपका क्लिनिक इनकम्प्लीट है, क्योंकि जब भी आपके पास पेशेंट आएगा तो लैपटॉप की डिमांड क्या है। चलिए, आप किसी भी टाइप का प्रैक्टिस करते हो, आपका जो प्रैक्टिस homeopathy में है, चाहे सिंगल डोज है, क्लासिक है, पेटेंट प्रैक्टिस है, मदर टिंचर प्रैक्टिस है, टाइट्रेशन, जो भी आपका प्रैक्टिस का कॉन्सेप्ट है वो आपका है। लेकिन आपको लैपटॉप क्यों चाहिए? लैपटॉप इसलिए चाहिए क्योंकि जो केस रिकॉर्ड्स होते हैं वो आपको मेंटेन करना होगा। यदि आप आज से केस टेकिंग चालू करते हैं और केस रिकॉर्ड करते करते आपने एक साल में मान लेते हैं दस हज़ार पेशेंट देख लिए, अब एक साल के कोई दूसरा पेशेंट जब आएगा, अब दस हज़ार में से कोई एक पेशेंट आएगा तो आप उस पेशेंट को कैसे सर्च करेंगे? यदि आपने रजिस्टर मेंटेन कर लिया, आपने कोई कार्ड बना लिया, तो यदि आप अकेले ही हैं तो आप कैसे मैनेज कर पाएंगे रिकॉर्ड को? उनके सामने आपको रजिस्टर खोलना पड़ेगा, कार्ड निकालना पड़ेगा या प्रिस्क्रिप्शन निकालना पड़ेगा। पेशेंट को प्रिस्क्रिप्शन देंगे, हो सकता है वो गुमा दे। इससे अच्छा है कि आप अपने लैपटॉप, अपने कंप्यूटर में उनके रिकॉर्ड को मेंटेन करें, क्योंकि सिर्फ एक सेकंड में आप पाँच साल पुराने पेशेंट को भी आप सर्च कर सकते हैं बिल्कुल एक से दो सेकंड में, क्योंकि मैं खुद अपनी क्लिनिकल प्रैक्टिस में लैपटॉप या कंप्यूटर का यूज़ करता हूँ और उसमें अपनी प्रॉपरली डाटा को कलेक्ट करने के लिए अपने एक टेबुलेशन बना के रखा है। और आप विश्वास नहीं करेंगे, मैं लगातार करीब 12 साल से 13 साल से प्रैक्टिस कर रहा हूँ और पूरा वही रिकॉर्ड मेरे पास रखा हुआ है, ठीक। और यदि मेरे पास आज से दस साल पुराना भी पेशेंट आता है तो मैं उसका रिकॉर्ड मेंटेन कर रहा हूँ। कई ऐसे पेशेंट भी हैं दसों साल से मेरे से जुड़े हुए हैं और उनका रिकॉर्ड भी प्रॉपरली दसों साल से रखा हुआ है पूरा कंप्लीट। और मैं कभी भी देख के सर्च कर, दो मिनट लगता है, एक मिनट भी नहीं, एक मिनट दो मिनट में आप प्रॉपरली इसको स्टडी करके आप जो भी आप करना दवा देना चाहते दे सकते हैं। मात्र एक मिनट मैक्सिमम आपको एक मिनट लगेगा उस पेशेंट की डाटा को निकालने के लिए। लेकिन आपके पास क्या होना चाहिए, कंप्यूटर होना चाहिए। कंप्यूटर में डाटा रिकॉर्ड करने के लिए आपको यूज़ करना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है टाइम को जल्दी जल्दी। जैसे कि अब आपका पेशेंट आ गया और आप एक पेशेंट को आधा पौन घंटा दे देंगे तो बाकी पेशेंट कब देख पाएंगे। तो कम टाइम में फास्ट वर्क के लिए ये आप जहाँ से आप टाइम बचा सकते हैं, केस टेकिंग आप प्रॉपर करिए, लेकिन जो एक्स्ट्रा टाइम आपके लग जाएगा, खर्च हो जाएगा, उससे लॉस करने से बचाने के लिए आपको लैपटॉप का यूज़ करना चाहिए जिसमें आप डाटा को रिकॉर्ड कर सकते हैं। सेकंड, कई homeopathic डॉक्टर्स जो होते हैं इनिशियली प्रैक्टिस स्टार्ट करते हैं तो वो homeopathic सॉफ्टवेयर्स का भी यूज़ कर सकते हैं, या रेगुलर कई लोग सॉफ्टवेयर का भी यूज़ करते हैं रिपर्टराइज करने के लिए। तो वो आपके पास दो चीज़ आपको यहाँ से मिल जाती है, homeopathy रिपर्टराइजेशन के लिए सॉफ्टवेयर मिल जाता है और दूसरा आपको मिल जाता है इंपॉर्टेंटली यहाँ पर क्या आपको डाटा रिकॉर्ड करने के लिए कंप्यूटर चाहिए होता है। ये दो आपके पास होना ही चाहिए, ठीक। आगे बात करेंगे क्लिनिक का जो नाम है या बैनर आपको बनाना चाहिए। क्लिनिक का नाम प्रॉपर लिख के बैनर बना लीजिए, जो आपकी जहाँ भी आपने स्पेस लिया उसके बाहर प्रॉपर लगा हो, जिसमें फिर वही आपका नाम, degree, address with mobile number and registration number, आपका चार चीज़ तो चाहिए चाहिए, ये आप कर लीजिए। आपने यदि लोगो बनवाया तो अपना लोगो वहाँ डिस्प्ले कर दीजिए, वो आप बैनर वहाँ लगवा लीजिए, ठीक है। ये आपको करना है। तो इतनी इंपॉर्टेंट चीज़ आपको करनी ही करनी है, ठीक है। जब आप क्लिनिकल प्रैक्टिस स्टार्ट करते हैं, जब क्लिनिक सेटअप करते हैं, तो आपको पैम्पलेट्स भी अपने बनवाने चाहिए, क्योंकि जब आप कहीं स्पेस में आप कोई नया चीज़ ओपन कर रहे हैं तो आजू बाजू लोग वालों को पता तो नहीं है, तो एटलीस्ट एक से दो बार आपको स्टार्टिंग के छः महीने, मतलब शुरू के जो छः महीने वहाँ पर आपको एक, एक दो महीने आपको क्या करनी चाहिए, अपनी ये पैम्पलेट्स को डिस्ट्रीब्यूट कराने चाहिए, ठीक है। जहाँ पर आपकी शॉप है या जहाँ पर आपने अपनी क्लिनिक ओपन की है, वहाँ से कम से कम एक से दो किलोमीटर एरिया में आपको प्रॉपरली सर्कुलेट कराने चाहिए, ताकि लोग आपको मालूम चले कि यहाँ पर कोई एक क्लिनिक ओपन हुई है, ठीक है। तो वो आपको स्टार्टिंग में करना पड़ेगा, क्योंकि जब तक कि आप वो ऐड या पैम्पलेट डिस्ट्रीब्यूट नहीं करेंगे तो लोग आपको पता कैसे चलेगा। आपने मूवमेंट वाले एरिया में तो ले लिए, उससे तो आपका ऐड हो ही रहा है, आप उसके बारे में उससे तो आपको मालूम चल ही रहा है, लेकिन इसके अलावा भी वहाँ के जो लोग रहते हैं उनको कैसे मालूम चलेगा जब आप पैम्पलेट डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, तो वो आपको करना चाहिए।
तो इतनी ये आपकी फर्, ये फर्नीचर्स वाले पार्ट हो गए, ठीक है, और ये आपकी <clears throat> मतलब क्लिनिक की डिमांड वाला है, और ये आपके जो इंस्ट्रूमेंट आपको क्लिनिक में चाहिए वो आपके हो गए, ठीक। अब आगे बात करते हैं मेडिसिन। अब आप जब प्रैक्टिस स्टार्ट करेंगे तो चाहे आप आयुर्वेद हो तो आयुर्वेदिक मेडिसिन आप रखें, यूनानी हो तो यूनानी मेडिसिन रखें, यदि आप होम्योपैथ डॉक्टर हैं तो homeopathy में को आपको मेडिसिन रखनी पड़ेगी, ठीक है। पूरी आपको रेंज मेंटेन करनी होगी। इसके लिए एक सेपरेट वीडियो बता दूंगा मैं आपको कि आपको homeopathic clinic को स्टार्ट करने के लिए कौन सी मेडिसिन रखनी है, कौन सी मेडिसिन को आपको अरेंज करना है, ठीक है। स्टार्टिंग में यदि बच्चों को नहीं पता होता है वो अगले वीडियो में आपको बता दूंगा, ठीक। तो इस प्रकार से ये फर्नीचर है, ये इंस्ट्रूमेंट है, और आप homeopathic मेडिसिन आप अरेंज कर लीजिए अकॉर्डिंग टू कंडीशन। इस homeopathic मेडिसिन को रखने के लिए यदि होम्योपैथिक डॉक्टर की बात करेंगे तो उसके लिए आपको प्रॉपरली रैक बनाने पड़ेंगे जहां पर आप मेडिसिन को सेट कर सकें। तो आपका जो कैब, आपका जो क्लिनिक है उसके अनुसार आप कितनी मेडिसिन लेते हैं उसके अनुसार आपको प्रॉपरली ऐसी मेडिसिन रखने के लिए रैक बनाने पड़ेंगे, ठीक है, जिनमें आप मेडिसिन को रख सकते हैं, ठीक है, और इजीली उनका यूज़ कर सकते हैं। तो ये आपको करना है। नेक्स्ट वीडियो में आपको बता दूंगा यदि आपको पता करना है कि कौन कैसे आप homeopathic medicine, कौन कौन से homeopathic मेडिसिन को आपको इनिशियली क्लिनिक में रखना चाहिए, ठीक है, वो आपको बता देंगे। तो ये है कंप्लीट कॉन्सेप्ट कि आप जब क्लिनिक स्टार्ट करते हैं तो ये आपके पास होने चाहिए, इतना तो आपके पास होना ही चाहिए। इसके अलावा इसमें प्लस हो सकता है लेकिन माइनस इसमें से कुछ भी नहीं हो सकता है। जो लोग लगातार क्वेश्चन कर रहे थे कि हमें क्लिनिक को सेट करने के लिए क्या-क्या रिक्वायरमेंट होती है, ये सब रिक्वायरमेंट होती हैं, इसको आप प्रॉपर नोट करिए। और जब भी नया क्लिनिक स्टार्ट करते हैं तो इन, इन जो लिस्ट मैंने आपको बताई इसको फॉलो करिए, ठीक है। तो इस प्रकार से ये वे आपका जो वीडियो है नॉलेज पर्पज से था, क्लिनिक को कैसे सेटअप करनी है ये पर्पज से था, ठीक। इसके अलावा आप मेरे जो है ऐप को इंस्टॉल कर सकते हैं जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यदि आप फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट हैं तो आप ऑर्गेनन ऑफ मेडिसिन का कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। सेकेंड ईयर के हैं तो आप PATHOLOGY, जनरल PATHOLOGY आप देख सकते हैं, क्लिनिकल गायनेकोलॉजी आप ले सकते हैं। फर्स्ट ईयर के बच्चे हैं या first year second third year final year clinical practitioner हैं वो बायोकेमिक मेडिसिन का जो कोर्स है वो ज्वाइन कर सकते हैं। ऐप में जाकर ऐप इंस्टॉल कर लीजिए, आपको वहाँ पूरे कोर्सेज मिल जाएंगे। इन फ्यूचर अभी Materia Medica का जो फर्स्ट ईयर के लिए, फर्स्ट ईयर जो बीच में सभी उन्होंने एडमिशन लिया उनके लिए Materia Medica का एक नया कोर्स अभी आने वाला है जो आपको ऐप में ही मिलेगा, ठीक। इसके अलावा कोई क्वेश्चन तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं।